तो आज की इस वीडियो में हम बनाने वाले एक स्काय सौट तो चलिए हम इसे बनाना सुरू करते हैं तो इसके लिए हमें सबसे पहले एक पेपर की स्टिप कट कर लेनी हैं लेकिन गाइज इससे पहले वीडियो को एक लाइक और चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर देना टारगेट सिर्फ सौ लाइक्स का है तो गाइज हमने ये पेपर की दो स्टिप कट कर ली है और गाइज अब हमें इस पे अच्छी तरह से ग्लू लगा कर किसी भी गोल चीज से हमें इसे अच्छी तरह से रोल कर लेना है एकदम अच्छी मजबूती के साथ में तो ये अब हमारी पेपर की पाइप त्यार हो चुकी है नेक्स्ट हम एक वेस्ट निउस पेपर लेंगे और उसका एक बॉल बना लेंगे और ये बोल हम इस पेपर के पाइप के पीछे अच्छी तरह से फिट कर देंगे पैन की मदद से अच्छी तरह से इसे अंदर डालने के बाद में हमें प्रेस करना है और गाइज अच्छी तरह से प्रेस करने के बाद में हमें इसके पीछे ग्लू लगा देना है और फिर इस glue को सूखने के लिए रख देंगे So guys ये glue जब तक धूप में सूख रहा है आप इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना So guys अब हम next इस sky sort का बारूत बनाने वाले हैं माचिस की मदद से So next guys हमें कुछ इस तरीके का एक माचिस का बॉक्स लेना है और इन सभी की sticks में से हमें इस बारूत को निकाल लेना है कुछ इस तरह से cutter की मदद से या फिर player की मदद से भी हम निकाल सकते हैं इसको So guys अब मैं इसे फटाफट निकाल लेता हूँ तो हमने इसका powder निकाल लिया है और अब हमें इसे इस तरह से fold करके और अब हमें कोई भी एक pen या pencil लेके इसके उपर roll करना है कुछ इस तरीके से जिससे कि ये powder एकदम बारिक हो जाए और अच्छी तरह से mix हो जाए ये powder बना जब तक हमारा pipe भी एकदम अच्छी तरह से सूख चुका है Next हमें इस pipe में जो हमने paper डाला था उसके जस्ट उपर एक compass की मदद से एक hole करना है Next गाइज अच्छी तरह से hole करने के बाद में मैंने इसके अंदर एक इस बिजली बम की fuse लगा दी है इसके बाद में हमने जो बारूत बनाया था उस सारे बारूत को अच्छी तरह से हम इस pipe में डाल देंगे So guys बारूत को अच्छी तरह से डाल देने के बाद में Next हमें हमें एक बिजली बम लेना है और इसे इसके अंदर कुछ इस तरह से उल्टा करके अंदर डाल देना है इस pipe में और इसके बाद में हमें एक paper का ball इसके अंदर डाल देना है ज्यादा अंदर नहीं डालना है हम इस ball को सिर्फ air pressure के लिए डाल रहे हैं तो guys अब ये ready हो चुका है last में हमें कुछ इस तरीके का paper लेना है और इस पे glue लगा कर इसके उपर अच्छी तरह से चिपका लेना है so guys अब हमारा sky shot बनकर ready हो चुका है एकदम अच्छी तरह से अब हम रात को इसकी टेस्टिंग करेंगी कि क्या ये सही में work करता है या फिर नहीं जो भी होगा guys मैं आपको एकदम सच सच वीडियो में बताने वाला हूँ okay guys इस sky shot की काफी सारी fake videos मैंने youtube पे देख रखी है so guys तो अभी रात हो चुकी है तो इसकी टेस्टिंग की बारी आ चुकी है so guys इस sky shot को मैं इस प्लायर से दबा के अच्छी तरह से रख देता हूँ ताकि ये गिरे नहीं so guys अब बारी हाती है इसके cell में आग लगाने की so guys जैसा कि आपने देखा कि हमारा ये sky shot एक तम अच्छी तरह से वर्क किया बस हमारा बिजली बम जादा हाइट तक नहीं जा सका इसलिए नीचे आके फट गया देख सकते हैं आप एकड़म ये एकड़म रियल sky shot के तरह वर्क किया है so guys मैंने अब एक और sky shot बनाया है सेम उसी तरह से तो चलिए इसकी ब्रेस्टिंग करते हैं सो गाइज इस बार्ट कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो